जैसे ट्रीस काफी ज़्यादा इंपोर्टन्ट है सबी के लिए वैसे ही कॉरल रीव्स वी ओशियन के लिए इंपोर्टन्ट होता है जिसके बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं सब्सक्राइब दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर कॉरल रीव्स ओशियन के लिए बहुती ज़्यादा इंपोर्टन्ट होते हैं जिसके बारे में काफी कम लोग जानते हैं मूवीस में हमने कई बार देखा होगा कि ओशियन के अंदर ब्योटिफुल और कलर्वल प्लांस होते हैं जिसके पास डिफरेंट टाइप्स के स्पैसिस रहते हैं यह말ए और कई सारे स्पैसिस इस पर डिपेंडेंट होते हैं सबसे पहले समझते हैं कि क्या है coral reef और फिर देखेंगे कि ये क्यों important है coral दिखने में तो plant की तरह होता है लेकिन असल में ये animals होते हैं coral reefs छोटे-छोटे plant से बनते हैं जिने polyps कहा जाता है इसके size एक needle से लेकर एक football तक का हो सकता है कहीं कहीं पे coral reefs की colony बन जाने में 100 से लेकर 1000 साल से भी जादा का वक्त लग जाता है इतने जादा होते हैं coral reefs अब जानते हैं कि क्या करता है coral reefs ocean में जो carbon dioxide होता है उसे trap करता है corals जो कि atmosphere का temperature drastically affect कर सकता है और यहीं नहीं ocean current को भी slow करता है coral reefs coral reefs से coastal area को एक natural protection मिलता है coral reefs 0.1% से भी कम ocean floor को cover करता है लेकिन 25% पूरे marine creatures coral reefs के वज़े से ही जिन्दा है और इस 25% पे 20 लाग से भी ज़ादा marine creatures है जो कि या तो directly या फिर indirectly coral reefs पे dependent होते हैं और यहीं नहीं हम भी काफी ज़ादा dependent होते हैं coral reefs पे diseases जैसे के asthma, cancer और heart diseases जैसे बिमारियों की दवाई अभी coral reefs से ही बनती है और यहीं नहीं coral reefs की वज़े से 5 trillion pound से भी ज़ादा बिजनेस होता है पूरी दुनिया भर में तो कहां है coral reefs? दुनिया का सबसे बड़ा coral reefs औस्टेलिया में है जिसे the great barrier reefs के राम से जाना जाता है वो 1900 किलोमेटर से भी ज़ादा का है इंडिया में भी काफी जगाव पे coral reefs पाए जाते हैं जैसे के अंडबार निकोबार आइलाइंड, लक्षद वीब, गुल्फ ओफ काच, गुल्फ ओफ मैनमार इन में से किसी भी जगाव पे जाके आप coral reefs को देख सकते हैं coral reefs बाय डाइवर्सिटी के लिए काफी ज़ादा important है और ocean life इस पर directly या फिर indirectly dependent होती है तो दोस्तो अगली बार फिर मिलेंगे एक नए interesting fact के साथ तब तक के लिए हमारे channel से जुड़े रहे और चैनल को subscribe करना ना बुले और इसके साथी साथ चैनल के latest update पाने के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें Thanks for watching us